JSSCNOTEDIARY channel के सभी दोस्तों को जोहार। आज हम झारखंड के कुछ प्रमुख हस्तियों की प्रमुख उपलब्धियों पर वीडियो लेकर आए हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम कोई भी नया वीडियो इस पे अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके, क्योंकि हम रोज़ इस पे JSSC EXAM से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं। और जिन लोगों ने चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए आज, आज का वीडियो शुरू करते हैं। ये रहा आज का पहला क्वेश्चन, महेंद्र सिंह धोनी। आप लोग महेंद्र महेंद्र सिंह धोनी को तो सब कोई जानते होंगे। वो <clears throat> वो एक क्रिकेटर हैं जिनका जन्म स्थान रांची में हुआ है। इनका जन्म तिथि है 7 जुलाई 1981। इनको प्रमुख उपलब्धियों में से है पहला, जो इनका पहला उपलब्धि है वो 2007 में है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था। इसी समय इन्होंने पहली बार भारत को 2020 वर्ल्ड कप में विजेता बनाया था। उसके बाद <clears throat> 2009 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है इन्हें, और 2018 में पद्म, पद्म भूषण, और 2008 और 2009 में ICC ODI of the year से भी इन्हें नवाजा गया है। और इनका जो वनडे डेब्यू था वो 23 दिसंबर 2004 को बांग्लादेश के विरुद्ध था, और टेस्ट डेब्यू 2 दिसंबर 2005 को श्रीलंका के विरुद्ध था। उसके बाद दूसरा प्रमुख हस्ती हैं प्रियंका चोपड़ा। ये एक अभिनेत्री हैं। इनका जन्म स्थान जमशेदपुर है। जन्मतिथि 18 जुलाई 1982 है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं, वर्ष 2000 में मिस वर्ल्ड का खिताब इन्होंने जीता है और वर्ष 2016 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। और <clears throat> सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड इन्हें 5 बार फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया, किया जा चुका है। उसके बाद है इशी, इशिता दत्ता अभिनेत्री। इनका भी जन्म स्थान जमशेदपुर है। जन्मतिथि 4 दिसंबर 1990। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं हिंदी, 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 कन्नड़ और तमिल फिल्मों में अभिनय। दृश्यम फिल्म में अजय देवगन, अजय देवगन की बेटी का किरदार निभाया था।
और प्रमुख हस्तियों में से ये अगला है प्रत्युषा प्रत्युषा बनर्जी। ये भी एक अभिनेत्री थी, इनका डेथ हो चुका है। जन्म स्थान जमशेदपुर, जन्मतिथि एक दस अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे। प्रमुख उपलब्धियों में से है धारावाहिक बालिका वधू में इन्होंने ही आनंदी का किरदार निभाया था, जो कि बहुत फेमस हुआ था। लेकिन इन्होंने फांसी लगाकर अपनी जान गंवा दी। कोमल झा अभिनेत्री हैं। जन्म स्थान रांची, जन्मतिथि पंद्रह मार्च उन्नीस उन्नीस सौ एटी सेवन। इनके इनके बारे में मेरे पास कोई ज़्यादा जानकारी नहीं था, इसीलिए इसमें मेंशन नहीं किया है। उसके बाद है मधुरी मधुरिमा तुली, ये भी एक अभिनेत्री हैं। इनका भी जन्म स्थान धनबाद है। इनके बाद इनकी प्रमुख उपलब्धियाँ हैं बचना ए हसीनों, बेबी, नाम शबाना, हमारी अधूरी कहानी इत्यादि फिल्मों में अभिनय कर चुकी हैं। श्वेता बसु प्रसाद, ये भी एक अभिनेत्री हैं। इनका जन्म स्थान भी जमशेदपुर ही है। इनकी प्रमुख उपलब्धियाँ हैं 2002 में मकड़ी फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है इन्हें। लीसा शर्मा, ये पेशे से एक मॉडल हैं। इनका भी जन्म स्थान जमशेदपुर है। जन्मतिथि 27 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे है। इनके बारे में भी और अधिक जानकारी मेरे पास उपलब्ध नहीं थी। दीपिका कुमारी, इस नाम तो इस नाम से तो आप लोग सभी परिचित होंगे। ये एक तीरंदाज है जो एक एक समय में वर्ल्ड की नंबर वन तीरंदाज हुआ करती थी। इनका जन्मतिथि तेरह जून उन्नीस सौ चौरानवे को यहाँ पे हुआ है, रातू में हुआ है, काठीटाड़ के पास। और इनकी प्रमुख उपलब्धियाँ हैं, अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है इन्हें 2012 में और पद्मश्री से सम्मानित किया गया है 2016 में। मयांक चांग, ये भी अभिनेता और गायक हैं। इनका जन्म स्थान धनबाद है और <clears throat> इनकी जन्मतिथि है 6 अक्टूबर उन्नीस सौ बयासी। उसके बाद है तनुश्री दत्ता, ये भी एक अभिनेत्री हैं। इनका जन्म स्थान भी जमशेदपुर है। इनकी प्रमुख उपलब्धियाँ हैं, वर्ष 2004 में मिस इंडिया का खिताब मिला है और इन्होंने कई जानी मानी हिंदी फिल्मों में काम किया है, जिसमें से एक पिक्चर ढोल है, जिसमें इस जिसमें इन्होंने अभिनेत्री का किरदार निभाया है।
वरुण रेमंड आरोन आरोन तेज गेंदबाज हैं। इनका चयन भारतीय भारतीय टीम में भी हुआ है। कुछ वनडे मैच और कुछ वनडे मैच भी ये खेल चुके हैं। इनका जन्म स्थान जमशेदपुर है। जन्मतिथि 29 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी है। उसके बाद और एक प्रमुख व्यक्ति हैं सौरभ सुनील तिवारी। हम लोग इन्हें साधारणतः सौरभ तिवारी के नाम से जानते हैं, लेकिन इनका पूरा नाम है सौरभ सुनील तिवारी, जो कि एक क्रिकेटर है और इनका जन्म स्थान रामगढ़ है। इनका जन्म तिथि तेईस दिसंबर उन्नीस सौ नवासी है। इनकी प्रमुख उपलब्धियाँ हैं 2008 में अंडर 19 विश्व कप विजेता टीम में शामिल थे और फिलहाल ये आईपीएल में भी खेलते हैं। उसके बाद है ईशान किशन। इस नाम से भी आप परिचित होंगे। ये विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और इन्होंने 2019 के अंडर 19 क्रिकेट जो वर्ल्ड कप हुआ था, उन, उस टीम का कैप्टन इन्होंने ही किया था। इनका जन्म स्थान पटना है। फ़िलहाल ये रांची की, रांची रांची की टीम से खेलते हैं और इनका जन्म तिथि 18 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे है। इम्तियाज़ अली, ये भी एक बहुत फेमस व्यक्ति हैं जो कि लेखक, निर्देशक और अभिनेता है। इनका जन्म स्थान जमशेदपुर है। जन्मतिथि 16 जून 1971 है और इन्होंने कई फिल्मों का सफल निर्देशन भी कर चुके हैं। उसके बाद है इमरान जाहिद, अभिनेता, जिनका जन्म स्थान बोकारो है। इनके बारे में भी हमको कुछ ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं हुई, इसलिए मेंशन नहीं किए हैं। उसके बाद है जिशान कादरी। ये लेखक, अभिनेता, निर्देश, निर्देशक, निर्माता हैं और इनका जन्म स्थान वासेपुर धनबाद में हुआ है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं अनुराग कश्यप द्वारा निर्देशित Bollywood film gang of Wasseypur, जो कि जो कि काफ़ी पॉपुलर हुआ था और काफ़ी सफल फिल्म भी है, कि कहानी इन्होंने ही लिखी थी और इसमें इन्होंने खुद भी अभिनय भी किया था। राजकुमार गुप्ता, निर्देशक और कहानी लेखक, इनका जन्म स्थान भी हजारीबाग है। मुख्य मुख्य उपलब्धि है अमी, अमी, Aamir, no one killed Jessica और घनचक्कर जैसी फिल्मों के ये सफल निर्देशक कर चुके हैं। उसके बाद है चेसन, चेतन जोशी, जो पेशे से बांसुरी वादक हैं। इनका जन्म स्थान झरिया धनबाद है। उसके बाद अगला प्रमुख व्यक्ति हैं आकाश दिति लांबा, निर्देशक, पटकथा और लेखक, इनका जन्म रांची में हुआ है। आर माधवन अभिनेता हैं, जो पेशे से अभिनेता है, जिस, जिसको लगभग आप लोग सभी लोग जानते होंगे, लेकिन आप लोग ये नहीं जानते होंगे कि उनका जन्म स्थान जमशेदपुर में ही हुआ है। इन्होंने हाल फिलहाल में ही साला खड़ूस और अमीर अमीर आमिर खान की पिक्चर जो कि काफ़ी फेमस हुआ था, उसका नाम है थ्री इडियट, उन्हों उस फिल्म में भी इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुके हैं। गुलबहार सिंह, ये भी एक फिल्म निर्देशक हैं पेशे से, जन्म स्थान इनका पाकुड़ है। मनन्ना चोपड़ा, ये भी एक अभिनेत्री हैं, इनका जन्म स्थान बोकारो है। श्वेता प्रसाद, ये भी एक अभिनेत्री है और इनका भी जन्म स्थान जमशेदपुर है। उसके बाद है अमृता राय चंद, ये भी एक अभिनेत्री हैं, जन्म स्थान धनबाद। उसके बाद बहुत नब्बे की दशक की बहुत ही फेमस फेमस अभिनेत्री हैं मीनाक्षी शेषाद्री। इनके बारे में तो सभी जानते होंगे, इनके फिल्में भी देख चुके होंगे देख चुके होंगे, लेकिन इनका भी जन्म स्थान झारखंड के ही धनबाद में हुआ था। और इनकी मुख्य प्रमुख उपलब्धियों में से एक है उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में मिस इंडिया बनी थी और हिंदी फिल्मों में कई फिल्मों में इन्होंने अभिनेत्री का किरदार निभा चुकी हैं। फ़िलहाल ये अभी अमेरिका में रहती हैं, वहीं पे सेटल हो गई हैं। सुप्रिया कुमारी, ये भी एक अभिनेत्री हैं, इनका जन्म स्थान रांची है। इन्होंने इन्होंने सबसे पहले नागपुरी एल्बम से शुरुआत की थी अभिनय की और फ़िलहाल ये मुंबई में रहती हैं और एक दो फिल्मों में काम भी कर चुकी हैं, जिसमें एक फ़िल्म है ज़िंदगी फिफ्टी फिफ्टी करके इस टाइप का कोई पिक्चर है, उसमें इन्होंने अभिनेत्री का कार्य कर चुकी हैं। कृष्णा भारद्वाज, ये भी एक अभिनेता हैं, जन्म स्थान रांची ही है इनका। शैलेंद्र कुमार बंधो बंधो बंदोपाध्याय, ये पेशे से एक समाज सेवी हैं, जिनका जन्म स्थान चक्रधरपुर है और जन्मतिथि 10 मार्च 1926 है।
इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित 2010 में। पुस्तकें, इन्होंने कुछ प्रमुख पुस्तकें लिखी हैं, Gandhi Parikrama, Quaid Azam, Mohammad Ali Jinnah and creation of Pakistan. Kariya Munda, इनसे भी लगभग सभी लोग परिचित होंगे। ये एक नेता हैं। इनका जन्म स्थान अनगढ़ा है, जो कि गांव खुट्टी में पड़ता है। जन्मतिथि बीस अप्रैल 1936 है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्म भूषण सम्मान सम्मान से सम्मानित 2019 में किया जा चुका है। यह पंद्रहवें लोकसभा के अध्यक्ष रह रहे हैं और 2000 2009 से 2014 तक खुट्टी में सात बार सांसद रह चुके हैं। बहादुर सिंह चौहान, ये एक शॉटपुट प्लेयर हैं। जन्म स्थान झारखंड है। इनका पता नहीं चला कि झारखंड के किस ज़िले में है, इसीलिए मेंशन नहीं किया हुआ, नहीं किया गया है। जन्मतिथि 8 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस को। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं अर्जुन अवार्ड से सम्मानित 1976 में, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित अठारह सौ तिरासी ईस्वी में और द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित उन्नीस सौ अंठानवे में। डॉक्टर परशुराम मिश्रा, ये पेशे से एक पर्यावरणविद हैं। इनका जन्म स्थान झारखंड ही है। इनकी अब मृत्यु हो चुकी है। मृत्यु 2001 में मई में हो गई है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है इन्हें 2000 ईस्वी में। गुरु केदारनाथ साहू, ये छऊ नर्तक हैं। इनका जन्म स्थान, जन्म स्थल इचा पश्चिमी सिंहभूम में है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2006 ईस्वी में किया गया है। श्री मकर ध्वज दरोगा, ये भी छऊ नृत्य से जुड़े हुए हैं। इनका जन्म स्थान सरायकेला है। इनका इनका प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है 2011 में। पंडित श्री गोपाल प्रसाद दुबे, ये भी छऊ नर्तक हैं। इनका जन्म स्थान भी सरायकेला है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित वर्ष 2012 में किया गया है। संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2016 में, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2017 में और वोकेशनल अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। <clears throat> झारखंड स्टेट अवार्ड वर्ष 2007 में किया गया है। स्वर्ण शंखु अवार्ड 2010 में मिला है। गोल्डन कोच अवार्ड भी इनको मिला है। नाटक, नाट्य तरंग पुरस्कार 2013 में मिला है और नाटक कृति शिखा पुरस्कार 2013 में मिला है और नाटक वेदा पुरस्कार 2014 में इन्हें मिल चुका है। श्रीमती प्रेमलता अग्रवाल, इनके बारे में भी आप लोग जानते होंगे, जो वो पेशे से एक पर्वतारोही है। इनका जन्म स्थान दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है और इनका जो विवाह हुआ है वो जमशेदपुर के एक व्यक्ति से हुआ है, इसलिए ये अभी वर्तमान में झारखंड की झारखंड की जानी मानी हस्ती बन चुकी हैं। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित वर्ष 2013 में, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय एडवेंचर पुरस्कार 2017 में मिला है। भारत की पहली महिला है जिन्होंने विश्व विश्व के सातों ऊंचे पर्वत शिखरों की चढ़ाई की है। ये 48 वर्ष की उम्र में इन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है, जो कि एक रिकॉर्ड है और उस समय या माउंटेन एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाली सबसे अधिक उम्र की महिला बनी थी। यह झारखंड की पहली महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करी है और अभी टाटा स्टील में कार्यरत है। आपको पता होना चाहिए, इसके बाद एक आदिवासी महिला है जिन्होंने भी माउंट माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है। उनका नाम अभी याद नहीं आ रहा है, अगर आप लोगों का उनका नाम याद है तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। अशोक भगत, ये पेशे से सोशल वर्कर हैं। ये विकास भारती नामक एक संस्था चलाते हैं और इनका जन्म स्थान आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में है। इसका अन्य नाम अशोक राय बाबा जी है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है 2015 में। स्वच्छ भारत अभियान कैंपेन में झारखंड के लीडर रहे हैं। और उसके बाद है दीपिका कुमारी, दो जो कि एक तीरंदाज हैं, जन्म स्थान रांची है। प्रमुख उपलब्धियां हैं अर्जुन अवार्ड वर्ष 2012 में मिला, FICCI sport person of the year 2014 में मिला, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2016 में किया गया, यंग अचीवर्स अवार्ड 2017 में मिला। मंगला प्रसाद मोहंती, ये कला के क्षेत्र से जुड़े हैं, जन्म स्थान झारखंड। प्रमुख उपलब्धियां पद्मश्री सम्मान से सम्मानित वर्ष 2008 में, रामदयाल मुंडा, इस नाम से लगभग सभी कोई परिचित होंगे। ये कला के क्षेत्र से, एक टीचर के क्षेत्र से और एक समाज सेवी के क्षेत्र के रूप में आदिवासियों के लिए बहुत सारे कार्य किए हैं। सबसे पहले झार आपको पता होना चाहिए कि झारखंड में सबसे पहले जो सरहुल का जो जुलूस निकलता है, इनके सहयोग से ही स्टार्ट किया गया था और आदिवासियों के लिए इन्होंने बहुत सारे कार्य किए हैं। और इनका जन्म स्थान रांची में ही हुआ है। मृत्यु 30 दिसंबर उन 2011 ईस्वी में रांची में ही हो गई। ये कुछ दिनों तक अमेरिका के अमेरिका के हार्वर्ड स्कूल कॉलेज में इन्होंने अपनी शिक्षा भी दी है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2007 में, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2010 में। उसके बाद है सिमोन उरांव मिंज, ये एक पर्यावरणविद हैं। जन्म स्थान कक्सी टोला, यहाँ पे गलत लिखा गया है, ये गुमला होना चाहिए, रांची नहीं। इनका अन्य नाम झारखंड के वाटरमैन के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2016 में किया जा चुका किया जा चुका है। उसके बाद है बलबीर दत्त, ये पेशे से पत्रकार हैं। इनका जन्म स्थान रावलपिंडी पाकिस्तान में हुआ था। विभाजन के समय ये रांची आ गए थे। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2017 में किया जा चुका है। महानायक शारदा सम्मान भी इन्हें 2016 में मिल चुका है। ये पत्र पत्रकारिता शिखर सम्मान 2011 में मिला है इन्हें। झारखंड गौरव सम्मान 2007 एवं 9 में मिला है। राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार 2008 में मिला है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2011 में मिला है। इन्होंने कुछ प्रमुख पुस्तकें लिखी हैं, जिसमें है कहानी झारखंड आंदोलन की इतिहास से, साक्षात्कार, सफरनामा पाकिस्तान, जयपाल सिंह, एक रोमांचक अनकही कहानी। ये पुस्तकें इन्होंने ही लिखी है। दिबंगर हांसदा, ये पोसेस पेशे से प्रोफेसर हैं। जन्मस्थान जमशेदपुर। प्रमुख उपलब्धियां पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2018 में इन्हें किया जा चुका है। संविधान की देवनागरी लिपि में संथाली भाषा में में लिखा लिखा था, जिसके लिए इन्हें 2000 वर्ष में सम्मानित किया जा जा चुका है।
संथाल साहित्य अकादमी के संस्थापक सदस्य भी रहे हैं। बुल्लू इमाम, इस नाम से भी आप लोग परिचित होंगे। ये एक पर्यावरणविद और एक लेखक हैं। इनका जन्म स्थान हजारीबाग में ही हुआ है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2019 में किया जा चुका है। विजय रत्न अवार्ड 2002 में इन्हें मिल चुका है। राष्ट्रीय गौरव अवार्ड 2002 में दिया गया है। सांस्कृतिक सम्मान 2006 में मिला है। 2006 में पद्मश्री सम्मान के लिए नामित भी हुए थे। गांधी इंटरनेशनल शांति अवार्ड 2012 में मिल चुका है। और बुल्लू इमाम ने ही हजारीबाग के इसको गुफा की खोज भी इन इनके द्वारा ही किया गया है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ये पेशे से एक डॉक्टर हैं। जन्म स्थान रांची। अन्य <clears throat> इनको गरीबों के डॉक्टर के नाम से भी जाना जाता है। इनकी प्रमुख उपलब्धियां हैं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है 2019 में। ये रांची में अभी भी गरीबों की आ, मात्र पाँच रुपये की फीस लेकर इलाज करते हैं। जमुना टुडू, ये एक पर्यावरणविद है जिनका जन्म स्थान मथुर मथुरगंग चकुलिया गांव पूर्वी सिंहभूम में हुआ है। इसको <clears throat> अन्य नाम से लेडी टार्जन के नाम से भी ये मशहूर हैं। इनकी प्रमुख उपलब्धियां पद्मश्री सम्मान से सम्मानित 2019 में किया जा चुका है। गॉडफ्रे फिलिप वेबरी अवार्ड 2014 में इन्हें मिल चुका है। वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2017 में मिल चुका है। वन सुरक्षा समिति के संस्थापक भी हैं ये। दोस्तों, आज ये झारखंड के कुछ प्रमुख हस्तियों के बारे में जो उनकी उपलब्धियां हैं, वो किस क्षेत्र से जुड़े हैं और ये किस लिए फेमस हैं, उसके बारे में ये आज का सेशन था। आप लोगों को ये सेशन कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा और इसका कंटेंट अच्छा लगा हुआ होगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर इसमें मुझसे कोई गलती हो गई होगी तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में इस प्रकार की कोई गलती ना करें। और वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह हमारे JSSC note diary channel को देखते रहिए। रोज़ रोज़ JSSC exam से रिलेटेड वीडियो अपलोड किए जाते हैं।